इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याय 27 योताम का राज्य जब योताम राज्य करने लगा तब वह 25 वर्ष का था और यरुष्ले में 16 वर्ष राज्य करता रहा और उसकी माता का नाम यरुष्य था जो सादोक की बेटी थी उसने वह किया जो यहवा की दुरुष्टी म ठीक है अर्थात जैसा उसके पिता उजियाह ने किया था ठीक वैसा ही उसने भी किया तो भी वह यहवा के मंदिर में नगोसा और प्रजा के लोग तब भी बिगडी चाल चलते थे उसी ने यहवा के भवन के उपर वाले फाटक को बनाया और ओपेल की शहर पनाह पर बहु में गड़ और गुमठ बनवाये और वहां अम्मोनियों के राजा से युद्ध करने उन पर प्रवल हो गया उसी वर्ष अम्मोनियों ने उसको सवकिक कार चांदी और दस-दस हजार कोर गेहु और जव दिया और फिर दूसरे और तीसरे वर्ष में भी उन्होंने उसे उतन ही दिया यो योताम सामर्थ हो गया क्योंकि वहां अपने आपको अपने परविश्वर यहुआ के सनमुख जानकर सीधी चाल चलता था योताम के और काम और उसके सब युद्ध और उसकी चाल चलन इन सब बातों का वर्नन इसरायल और यहुदा के राजाओं के इतिहास में लिखा है जब वह राजा हुआ तब पच्चीस वर्ष का था और वह यरुशले में 16 वर्ष तक राज्य करता रहा निदान योताम अपने पुर्खाओं के संग सो गया और उसे दाउदपुर में मिट्टी दी गई और उसका पुत्र आहाज उसके स्थान पर राज्य करने ल